दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर कमबोडिया में है इसे अंकोर वाट के नाम से जाना जाता है यह मंदिर अंकोर योमक नामक नगर मिस्तित है जिसे प्राचीन काल में यसोधरपुर कहा जाता था यह विशाल भव्य मंदिर भगवान वीशनु को समर्पित है जिसका निर्मा धाई मील और चौडाई 650 फूट है इस खाई को पार करने के लिए एक पत्थर का पुल बनाया गया है अंकोरवाट मंदिर यूनिसको की विश्व धरोहर अस्थलों में से एक है इस प्राचीन मंदिर की दिवारों पर भारतिये हिंदु धर्म ग्रंथों के प्रशंगों का व खंडों में सुन्दर मुर्तिया बनाई गई है और प्रते खंड से उपर के खंड तक पहुचने के लिए सीडिया भी बनाई गई है प्रते खंड में आठ गुंबज है और ये सभी गुंबज 180 फिट उचे हैं इस मंदिर की विशालता का अंदाज आप बस इसी बात से लग जा सकते हैं कि मंदिर में प्रवेश के लिए एक विशाल द्वार बनाया गया है जो लगभग 1000 फुट चोड़ा है मंदिर साड़े 3 किलोमेटर लंबी पत्थर की दिवारों से घिरा हुआ है इस दिवार के बाद 700 फुट चोड़ी खाई है जिस पर एक जगह 36 फुट चोड पुल है इस पुल से मंदिर के पहले खंड द्वार तक पहुचा जा सकता है यह मंदिर करीब 162.6 हेक्टेयर में फ्याला हुआ है इसे मूल रूप से खमेर समराज में भगवान वीश्णो के एक हिंदू मंदिर के रूप में बनाया गया था यह मंदिर मेरू परवत का भी प्रतीक है इस मंदिर के पास से मिकंगा नदी बहती है अंकोर छेत्र में करीब 1000 से अधिक छोटे बड़े मंदिर हैं इन में से कई मंदिरों का पुनर निडमार भी हुआ है अंकोर वाट मंदिर तथा अंकोर थोम सहित पूरे छेत्र को युनिसको का विश्व धरहर अस्थ मंदिर में बदल गया यह मंदिर लंबे समय तक गुमनाम रहा उनिश्वी सताबदी के मध्य में एक फ्रांसिसी हैंरी महतो के कारण अंकूर वाट मंदिर फिर से अस्तित्व में आया वर्स 1986 से लेकर 1993 तक भारत के पुरातत्व सर्वेक्षडवे भागने इस मंदिर के स्थान के प्रतीक इस मंदिर को 1983 से कंबोडिया के राश्ट ध्वज में भी अस्थान दिया गया है आप देख रहे हैं वारता 24